तो चतुर्ग्रही योग बन रहा है, चार ग्रह एक साथ बैठे हैं। ये मामला बहुत अच्छी स्थिति का नहीं है। उतार चढ़ाव, सत्ता परिवर्तन, देश में आंतरिक कलह, तो ये बहुत सारी चीजें उठापटक होने जा रही हैं। इस प्रकार के दुर्योगों से बचने के लिए एक महा उपाय हम लेकर के आए हैं। नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं jyotish zara hatke, मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. जैसा कि हमने पिछले दिन बताया था कि बुध वृषभ राशि में 14 जून तक रहेंगे, तो 15 दिन का ये बुध का ट्रांजैक्शन वृषभ में जब होगा तो वहां पहले से ही सूर्य और बृहस्पति विद्यमान है और शुक्र, तो चतुर्ग्रही योग बन रहा है। चार ग्रह एक साथ बैठे हैं। बुध के प्रवेश करते ही सूर्य, बृहस्पति, बुध, शुक्र, ये मामला थोड़ा सा उठापटक वाला है। ये मामला बहुत अच्छी स्थिति का नहीं है। जून का महीना एक प्रकार से एक और यहां दुर्योग है। दुर्योग किस तरह का है? यह दुर्योग है 13 दिन के पक्ष का। 13 दिन का पक्ष शास्त्रोक्त शुभ नहीं माना जाता। उतार चढ़ाव, सत्ता परिवर्तन, किसी बड़े नेतृत्व का क्षय, बड़े नेते, नेता का क्षय, देश में आंतरिक कलह, सांप्रदायिक टकराव, अग्निकांड, मंगल राहु से तो पहले से ही चल रहा है। मंगल राहु का अंगारक दोष बना हुआ है। जून में मेष में आ जाएंगे खैर मंगल। तो ये बहुत सारी चीजें उठापटक होने जा रही हैं। ये स्थिति जून महीने के पहले पखवाड़े में 15-16 जून तक बनी हुई है। सावधानी बरतने की आवश्यकता है। हर प्रकार से उत्तम सोच रखने की आवश्यकता है और संभल कर चलने की आवश्यकता है। यह गोचर संपूर्ण सृष्टि के लिए, मैं केवल भारतवर्ष मानव जाति की बात नहीं कर रहा हूं, संपूर्ण सृष्टि के लिए थोड़ा सा भयावह हो सकता है। अतः जितना हो सके इस प्रकार के दुर्योगों से बचने के लिए एक महा उपाय हम लेकर के आए हैं। इस चतुर्ग्रही योग और तेरह दिन के पखवाड़े की वजह से लघु मृत्युंजय, बड़ा मृत्युंजय जाप संभवतः आप लोग न कर पाएं, शुद्धता का अभाव रहता है, तो लघु मृत्युंजय ओम हों जूं सह, यह लघु मृत्युंजय है। इस मंत्र का जाप प्रातः स्नान के बाद संपूर्ण सृष्टि के कल्याण के भाव से करिए। नहीं कि मेरा भला हो, मेरी रक्षा करो प्रभु, नहीं, सर्वे भवन्तु सुखिनः, ये भाव रख करके हे नाथ सबकी रक्षा करना, हे प्रभु सबकी रक्षा करना, हे प्रभु सबकी रक्षा करना, त्राहिमाम त्राहिमाम त्राहिमाम, उस प्रकृति से प्रार्थना करिए। ज्यादा से ज्यादा जल का सेवन करिए, जीवन को बिल्कुल सिक्वेंसाइज करिए, मतलब कि बहुत ज़्यादा अव्यवस्थित ना रहिए, बहुत व्यवस्थित प्रातः उठना, स्नान, ध्यान, जप आदि। संस्कृत में पारंगत हैं अगर आप, तो दुर्गा सप्तशती की पुस्तक से माँ का आराधना करते हुए देवी कवच का पाठ परम कल्याण करता है, उसका पाठ जरूर करिए। घर में आपके शंख है तो शंख जरूर बजाइए सुबह शाम तीन बार। लोहबान, गुग्गल, इन दो पदार्थ से धूनी जरूर दिखाइए घर में, इससे भी निगेटिविटी जाती है और पॉजिटिविटी आती है। तो अगर हमारी ये हमारा ये वीडियो आप जन जन तक पहुंचाइए, ये ये व्यक्ति विशेष के कल्याण के लिए हमने नहीं कहा है, हमने संपूर्ण सृष्टि कल्याण के भाव से ये हम कार्यक्रम किए हैं। दो वजह, चतुष्ग्रही योग और तेरह दिन का पक्ष, इन दोनों आधार पर हमने यह महा उपाय, महाप्रयोग लेकर के मैं आया हूं, जिससे संपूर्ण कल्याण हो, संपूर्ण कल्याण के लिए। तो लघु मृत्युंजय भी अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो ओम नमः शिवाय, ये तो सबसे आसान है, भगवान शिव का पंचाक्षरी मंत्र, जितना हो सके इसका जाप करिए आप। प्रभु सबको सद्भाव दें, सद्बुद्धि दें, किसी के मन में किसी के प्रति ईर्ष्या, द्वेष, कलेश, कलुषता ना आए, इस प्रार्थना के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। आप सबके शुभ कल्याण के लिए हम महादेव से बारंबार प्रार्थना करते हैं कि हमारे जितने दर्शक हैं, हमारा कार्यक्रम, हमारा वीडियो जहां तक आप पहुंचा सकते हैं, जितने ग्रुप में आप पहुंचा सकते हैं, व्हाट्सएप में शेयर करिए, फेसबुक पे शेयर करिए, मैसेंजर पे शेयर करिए, बस शेयर करते जाइए, जिससे सबके अंदर सद्भाव, सद कल्याण का भाव पैदा हो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद, नमस्कार, हर हर महादेव, जय जय शिव शंभू।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।